हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आप सभी के साथ पिज़्ज़ा की बहुत ही आसान सी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जिसे आज हम कढ़ाई में बनाएंगे और बिना किसी ईस्ट के आज हम इसको बना करके तैयार करेंगे। साथ ही मैं आप सभी के साथ कुछ खास टिप्स और ट्रिक्स शेयर करूँगी, जिससे आपका पिज़्ज़ा जो है बहुत ही जल्दी तैयार होगा और बहुत ही सॉफ्ट बन करके तैयार हो जाएगा। तो वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत करिएगा, पूरे वीडियो लास्ट तक देखिएगा। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे एक बाउल लिया है, उसमें हम ले लेंगे दो कप मैदा। तो आज हम एकदम बाज़ार जैसा पिज़्ज़ा घर पे तैयार कर रहे हैं, तो मैंने यहाँ पे मैदे का इस्तेमाल किया है। इसमें हम डालेंगे एक कप फ्रेश दही। दही जो है वो खट्टी बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। वन फोर टीस्पून नमक डालेंगे, वन फोर टीस्पून शुगर डालेंगे और आधा चम्मच बेकिंग पाउडर डालेंगे और वन फोर टीस्पून हम यहाँ पे बेकिंग सोडे का इस्तेमाल करेंगे। पिज़्ज़ा को बहुत ही सॉफ्ट बनाना है तो इसलिए हमने यहाँ पे बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा दोनों का इस्तेमाल किया है। अब हाथों से अच्छे से हम इसको मिक्स करेंगे। जितना भी दही है उसका पानी जितना भी लगेगा हम पहले उसको मैदे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे, फिर ज़रूरत होगी तो उसी के हिसाब से हम इसमें पानी डालेंगे। तो अब हम यहाँ पे लगभग चार टेबलस्पून के करीब पानी डाल देते हैं और पानी डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और हाथों से मसलते हुए हमें इसका एकदम सॉफ्ट सा डो तैयार कर लेना है। आप हाथों से इसको जितना ही मसलेंगे आपका ये डो उतना ही सॉफ्ट तैयार होगा। तो ये देखिए लगभग हमने इसे दो से तीन मिनट तक अच्छे से मसल लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसको ढक करके रख देंगे लगभग पंद्रह से बीस मिनट के लिए। तो पंद्रह बीस मिनट बाद हमने इसको चेक कर लिया है तो ये देखिए बहुत अच्छे से ये फूल के सॉफ्ट हो गया है। और इस बीच में मैंने अपनी सारी सब्जियों को कट कर लिया था। तो अब हम क्या करेंगे, इस तरीके से इसकी एक बड़ी सी लोई तोड़ेंगे। तो जितना आपको ज़रूरत हो उसी के हिसाब से आप अपने प्लेट या कटोरी के हिसाब से इसको सेट कर सकते हैं। तो उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए ये कितने ज़्यादा एकदम सॉफ्ट हो गए हैं। देख के लग रहा है जैसे ब्रेड वाला जो बैटर होता है ये उस तरीके से सॉफ्ट हो गया है। तो आप इसको जितना ही देर तक मसलेंगे हाथों से ये उतना ही सॉफ्ट बन करके तैयार होगा। तो अब हमें इसको चिकना सा डो तैयार कर लेना है। फिर हमने यहाँ पे एक प्लेट लिया है जिसमें हम अपना पिज़्ज़ा तैयार करेंगे। तो थोड़ा सा सूखा आटा हम इस पर डस्ट कर लेते हैं। आप चाहे तो गेहूं का आटा या फिर मैदा इस तरीके से लगा सकते हैं। उसके बाद हम ये लोई रखेंगे और इसको हाथों से अच्छे से प्रेस करके इसको फैला देंगे। तो पूरी प्लेट में हमें इसको फैला देना है अच्छे से। और देख लीजिए मैंने इसको फैला दिया है। ये चारों तरफ से एकदम इक्वल होना चाहिए, कहीं भी मोटा पतला नहीं रहना चाहिए। अब हम इस तरीके का एक कांटे वाला चम्मच लेंगे और चम्मच से इसको हम इस तरीके से इसमें छेद करते जाएंगे, ताकि जैसे ये बाज़ार वाला पिज़्ज़ा का बेस होता है उसी तरीके से हमें इसका बेस तैयार करना है। अब हम इस पे लगाएंगे चटनी। तो यहाँ पे हमने शेज़वान सॉस और पिज़्ज़ा सॉस और साथ में टोमेटो केचप तीनों को अच्छे से मिक्स कर दिया है।
अगर आपको बहुत ही चटपटा सा फ्लेवर चाहिए तो आप इस तरीके से सभी चीज़ों को मिक्स करके बनाएं। अगर नहीं है तो आप इस पर सिर्फ टमाटो केचप भी लगा सकते हैं, उससे भी पिज़्ज़ा का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो इस तरीके से हम चारों तरफ से अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे और चटनी को इस पे लगा देंगे। चटनी हमारी एकदम अच्छे तरीके से सब तरफ लगी होनी चाहिए, क्योंकि पिज़्ज़े में चटनी का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। उसके बाद अब हमने यहाँ पे मोज़रेला चीज़ लिया है। इस चीज़ को मैंने घर पे तैयार किया है। अगर आपको इसकी वीडियो चाहिए तो मैंने वीडियो पहले अपलोड की हुई है, मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। घर पे चीज़ कैसे बनाते हैं आप उसकी रेसिपी जा कर के देख सकते हैं। बहुत ही जल्दी और बहुत आसान तरीके से ये चीज़ घर पे तैयार हो जाती है, क्योंकि हमारे यहाँ मार्केट में चीज़ नहीं मिलता है तो मैं चीज़ जो है वो घर पे ही तैयार करती हूँ। तो यहाँ पे मैंने कुछ सब्जियाँ कट करके तैयार की हैं, जिसमें मैंने प्याज, शिमला मिर्च और टमाटर लिया है, क्योंकि हमारे यहाँ अभी इतनी ही सारी सब्जियाँ थी तो इतने से ही आज हम ये पिज़्ज़ा तैयार करेंगे। तो सबसे पहले हम इसको सजा लेते हैं। तो सजावट आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, आपको जैसा पसंद हो, मोटा पतला उस तरीके से कट करके इसको सजा सकते हैं। उसके बाद ऊपर से हम थोड़ा सा ऑरिगेनो डाल देते हैं। उसके बाद <clears throat> pizza सीजनिंग डाल देते हैं और थोड़ी सी चीज़ डाल देते हैं ऊपर से भी। उसके बाद ये देखिए हमारा अब ये तैयार है पिज़्ज़ा बनाने के लिए। तो जब तक हम इसे सेट कर रहे थे तब तक हमने यहाँ पे कढ़ाई में नमक रख दिया था पहले ही गर्म होने के लिए। ये नमक हमारा कई बार का यूज़ किया हुआ है और इसको हम वेस्ट नहीं करते हैं, वापस इसको रख देते हैं। तो पिज़्ज़ा को हमने कढ़ाई में डाल करके इस तरीके से पका लिया है। तो लगभग पंद्रह से बीस मिनट का समय लगता है और हमारा पिज़्ज़ा तैयार हुआ है कि नहीं इसको चेक करने के लिए हम फिर से कांटे वाला चम्मच या टूथपिक लेंगे, उसको अंदर तक डालेंगे। अगर ये अच्छे से क्लीन निकल रहा है तो समझ लीजिए आपका पिज़्ज़ा एकदम बन करके तैयार हो गया है। तो देखिए ना कितनी आसानी से और जल्दी से हमारा यह पिज़्ज़ा बन करके तैयार हो गया। यही पिज़्ज़ा हम मार्केट में लेने जाएंगे तो ये पिज़्ज़ा इतना ही बड़ा पिज़्ज़ा आपको डेढ़ सौ से दो सौ के बीच में मिल जाता है नॉर्मली में। और इस पिज़्ज़ा को हमने घर पर बनाया है तो लगभग हमें पचास से साठ रुपए की लागत लगी है इस पिज़्ज़ा को बनाने में। तो देख सकते हैं आप घर पे बहुत ही आसान तरीके से जल्दी और हेल्दी वाला पिज़्ज़ा बन करके तैयार हो गया है। तो आप सब इस रेसिपी को कब ट्राई कर रहे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और एक बार भी आप सब इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। आप सभी को मेरे पिज़्ज़ा की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और आप देख ही सकते हैं हमारा पिज़्ज़ा दोनों तरफ से अच्छे से पक गया है और जला बिल्कुल भी नहीं है। तो एक बार आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।